सो गाइस आसकी वड़ा हम बात करने वाले हैं वीवो के Y2850 डिवाइस के अंदर आपने फोन के अंदर Simple Mode Settings का एकसे कैसे करेंगे गाइस अगर आपको अपने फोन के अंदर Simple Mode का Access करना तो एजली कर सकते हैं आपके फोन के अंदर दो settings आती है एक Simple Mode एक Y Color दोनों ही interesting होते हैं अपने फोन को easy to use बना सकते हो Simple Mode Settings से चलो अभी demo करते हैं और आपको दिखाते हैं Simple Mode को Access कैसे करते हैं वेल गाइस फोन के अंदर Simple Mode को Access करने के लिए ओपन करेंगे वापन करेंगे अपने Access करना चाहें तो कर सकते हैं Simple Mode पर क्लिक करना है अब इसके अंदर कोई भी अगर applications उसको own करते हैं options को तो कोई भी restrictions नहीं आती हमारे फोन के अंदर restrictions means कि कुछ भी बंद रही होता अगर स्क्रीन रिकोडिंग हमारी हो रही है अगर मैं इसको चानू कर दू तो कोई effect नहीं पड़ेगा इसले नहीं पड़ेगा क्योंकि इसमें एक launcher है easy to use और कोई भी चीज बंद नहीं होती इससे अब इसको access कैसे करते हैं इसमें बहुत सारे आपको press के sign में लेंगे shortcut generate करने का यह काफी easy तरीका है इसको press करना है totally apps आजाएंगी इसने apps को आप ज्यादा access कर सकते हो ज्यादा access कर रहे हो that means तो आप उसका एक shortcut बना सकते हो ताकि easily इसको open कर सके अज़ देमो मैं कोई भी application लेता हूँ अटल वाल application लेके okay कर देते है अब इसका एक shortcut यहाँ पर बन जाएगा इसके delete करना है तो long press करना इस type से एक minus का sign आएगा इसको आपको इस तरह से remove button है रिमोड कर देंगे तो यहाँ से गाइब हो जाएगा shortcut अगर आपको totally apps को access करना है means कि बहुत सारे shortcuts आपने बना लिया आगे नहीं बन रहा है तो आप all apps क्लिक करके यहाँ से किसी एप को एक single click के साथ आप open करके यूज कर सकते है और अगर इसको exit करना है तो simply settings को press करना exit simple view है इसको press कर देंगे तो यह आपका फिर से standard mode में re-enter हो जाएंगे यहाँ से आप access कर पाऊंगे अपने standard mode को जो भी access कर रहा हो standard mode या draw mode आप वहाँ पर आ सकते है I think समझ गोंगे simple mode को access कैसे करना था भीवो के Y28 5G device करना